गन्ना किसानों की सरकार के खिलाफ नराजगी बढ़ती जा रही है किसान नेताओं ने आरोप लगाया की भाजपा की सरकार ने लगातार 6 साल के शासनकाल के दोरान मातरत 30 रुपे प्रति कुविंचल के वृधि की है जो उपज लगातार के हिसाब से काफी नहीं है जबकि गन्ने की पैदावार करने में खर्चा जादा आ रहा है बता दे कि गन्ने की खेती घाटे का सौधा बन गई है जिसकी यौर सरकार का ध्यान नहीं है वहीं लगतार किसानों की मांग करने के बावजूद सरकार अंदेखी कर रही है जिससे किसानों में रोश बढ़ता जा रहा है करने की अधर मिटिंग की गई हर एक डीसी को ग्यापन दिये गए लेकिन करने का रेट और सरकार ने बिल्कूल भी शुनाई निकिया अब तक और इसी जब सनाई नहीं हुई मजबूरी वर्स किसानों ने सुकर मिलों के सामने दरना देना पड़ा उसी बात को लेकर बैठे है क्योंकि 6 सालों से अब दूसरा प्लान है बीजेपी सरकार का और गन्ये का रेट मातर 30 रुपे बढ़ाया गया अब तक 6 सालों के अंदर जोंकि बहुत निमन सतर है अगर इस बात का पूरा सारा आगणा लगाएं तो खाद का रेट कितना बढ़ चुका है